नमस्कार मित्रों स्वागत है आप सब एक हमारे इस यूटूब चैनल पर 69 रिया से समंदेद मातोर जानकारी के बारे में बात करने वाला हूं तो जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि कटाफ मुद्दे पर सुप्रीम कोड में सुनवाई समाप्त हो चुकी है और आरडर सुर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवसी सब्सक्राइब कर ले और पास के बिल आइकन को प्रेश कर नौटिफिकेशन वियान कर लें जिससे कि यह मारी और से प्रोवाइड की जाने वाली हरी वीडियो वाजनकारी आप तक सबसे पहले पहुंसके तो चलिए सुरू करते हैं इलाहबाद हाईकोड की लखनों खंड पीठ ने प्रदेश के प्राथमी विद्यालों में नतर या सिशेवर्ती मामले में CBI जाच कराये जाने की मांग वाली जनहित याचिका को खारिश कर दिया है न्याइमूर्थी पंगच कुमार जैसवाल वा न्याइमूर्थ करुडे सिंग पवार की खंड पीठनी या फैसला वकील सत्यंदर कुमार सिंग की ओर से दैर जनहित याचिका पर दिया यूपी सरकार की ओर से एडवोकेट जनरल रागवेंदर सिंग वासयोगी अपर मुख हिस्ताई एडवोकेट रनवीजे सिंग ने सुनवाई के समय अदालत को बताया कि इस मामले में सरकार द्वारा पहले से जाच चल रही है और कई यावपियों को गिरफ़तार भी किया चुका है उन्होंनों यावी का कि जनहित याजिका पोस्णी नहीं है याची ने आरोब लगाया था कि प्रदेश में 69,000 सिच्छ वर्ती मामले में भरती के नाम पर लोगों से पैसा लिया गया इस मामले में कई सिच्छा माफिया को ग्रिफतार भी किया गया है याची ने याची का में बेशक सिच्छा मंद्री डाक्टर सतीश चंद्र द्यवेदी को भी विपच्छी पच्छकार बनाते वे पूरे मामले की जहां सीबी आई से कराने की मांग की थी च्छे अगस्त की सुनवाई की मुसीबत भी टल गई और सुप्रीम कोर्ट के निड़े का इंतजार है और अब सेच्छब बर्ति पूर्धने के आसार साफ नजारा रहे हैं इसी प्रकार की मातुर्ध जानकारी पाने के लिए हमारी और से प्रोवाइट की जाने वाली प्रत्रों को ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजिए कमेंट बाक्स में उनतर जा सेचाबर्ति से समद्ध कोई प्रस्ण है तो अवस्य बूचिए धन्यवाद